नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सत्रह जनवरी से खतियानी जोहार यात्रा, छह जिलों की होगी समीक्षा। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन आगामी सत्रह जनवरी 2023 से दूसरे चरण के खतियानी जोहार यात्रा पर निकलेंगे। इसके तहत छह जिलों की समीक्षा भी करेंगे। cm Hemant सोरेन का कोल्हान के तीन जिलों में इनका प्रवास होगा तथा जनसभा को संबोधित भी करेंगे। इसको लेकर कोल्हान से झामुमो के पाँच विधायक Ranchi स्थित प्रोजेक्ट भवन में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मिले हैं। खतियानी जोहार यात्रा को लेकर मनोहरपुर विधायक सह समाज कल्याण मंत्री जोबा मांझी, खरसावां विधायक दशरथ गगई, चक्रधरपुर विधायक सुखराम उरांव, चाईबासा विधायक दीपक बिरुआ और मझगांवा विधायक निरल पूर्ति ने मुख्यमंत्री के साथ विचार विमर्श किया। बता दें, खतियानी जोहार यात्रा 17 जनवरी को कोडरमा में, वहीं 18 जनवरी को गिरिडीह में, 23 जनवरी को सिमडेगा और 24 जनवरी को पश्चिमी सिंहभूम में, वहीं 30 जनवरी को सरायकेला खरसावां और 31 जनवरी को पूर्वी सिंहभूम में है। Jharkhand की राजधानी Ranchi में ठंड का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। एक सप्ताह के दौरान दो लोगों की ठंड से मौत भी हो चुकी है। बता दें, पूरे राज्य में कोहरे व धुंध के साथ कपकपी ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। कोहरे की चपेट में आ जाने से जहां कई फ्लाइट व ट्रेनों की समय सारणी प्रभावित हुई है, वहीं मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi का पूर्वानुमान है कि सात जनवरी तक राजधानी समेत आसपास के जिलों में कोहरे या धुंध का असर रहेगा और आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। बता दें, नए वर्ष के आगमन के साथ ही पिछले तीन दिनों तक ठंड के कारण छाए कोहरे ने धूप के तेज को कम कर दिया है। Jharkhand में ग्रीन कार्ड धारकों के थाली से चावल गायब। Jharkhand में 15 नवंबर 2020 को बड़े ही तामझाम के साथ ग्रीन कार्ड योजना शुरू की गई थी। इस योजना के तहत ऐसे परिवारों को एक रुपये में पाँच किलो चावल देने की बात की गई, मगर हकीकत यह है कि पिछले कई महीनों से Jharkhand के ऐसे 15 लाख कार्डधारियों को चावल नसीब नहीं हुआ। बता दें, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के लाभ से वंचित लोगों को राशन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से राज्य में ग्रीन कार्ड योजना की शुरुआत की गई, लेकिन दूसरी योजनाओं की तरह इसकी हालत भी अब खस्ता हो गई है। लाभुक इस योजना के लाभ से वंचित है। अधिकारी अपना रोना रो रहे हैं। खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के पदाधिकारियों का कहना है कि एफसीआई से चावल उपलब्ध नहीं होने की वजह से ग्रीन कार्डधारियों को चावल नहीं मिल पा रहा। यह स्थिति पिछले अगस्त महीने से बनी हुई है। हालांकि कुछ जिलों में वैकल्पिक व्यवस्था के तहत चावल ग्रीन कार्ड धारकों को मुहैया भी कराई जा रही है।
अनुबंध पर एक सौ बयासी शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ। जिले के हाई स्कूलों व प्लस टू स्कूलों में संविदा पर एक सौ बयासी शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। राज्य मुख्यालय ने नियुक्ति संबंधी मार्गदर्शन दे दिया है। जिले में कस्तूरबा स्कूलों में भी नौ पदों पर नियुक्ति होगी। मुख्यालय का पत्र मिलने के बाद जिला समग्र शिक्षा अभियान ने इस संबंध में कवायद शुरू कर दी है। जल्द ही विज्ञापन जारी कर नया आवेदन मांगा जाएगा। पूर्व में आवेदन जमा कर चुके अभ्यर्थियों को नया आवेदन देने की आवश्यकता नहीं है। बता दें, Jharkhand से दसवीं व बारहवीं की पढ़ाई का मामला हाई कोर्ट में चल रहा था। हाई कोर्ट से फैसले आने के बाद विभाग ने मार्गदर्शन जारी किया। प्लस टू स्कूलों के शिक्षकों को प्रत्येक महीने सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये तथा स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये मिलेंगे। छह जनवरी की शाम छह बजे Jharkhand पहुंच जाएंगे अमित शाह। केंद्रीय गृह मंत्री सह सहकारिता मंत्री अमित शाह 6 जनवरी 2023 की शाम छह बजे ही Jharkhand पहुंच जाएंगे। बीएसएफ के विशेष विमान से अमित शाह शाम छह बजे Ranchi स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर लैंड करेंगे। यहां से वह सीधे रेडिसन ब्लू होटल चले जाएंगे। यहां से सुबह सड़क मार्ग से एयरपोर्ट पहुंचेंगे। बता दें, बीएसएफ के हेलीकॉप्टर से गृह मंत्री यहां से पश्चिमी सिंहभूम के जिला मुख्यालय चाईबासा चले जाएंगे। चाईबासा के टाटा कॉलेज में भारतीय जनता पार्टी के एक कार्यक्रम में अमित शाह शामिल होंगे। करीब 45 मिनट तक कोर कमेटी की मीटिंग के बाद वह टाटा कॉलेज ग्राउंड में आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। यहां गृह मंत्री का करीब 45 मिनट का कार्यक्रम है। कुल मिलाकर टाटा कॉलेज परिसर में श्री शाह डेढ़ घंटे रुकेंगे। खादी मेला में बच्चों को गोद में लेकर रैंप पर उतरी मॉडल। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में चल रहे राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव में खादी के वस्त्रों में ट्रेडिशन के साथ फैशन भी दिखा है। वहीं खादी के प्रीमियम फैब्रिक और इन हाउस डिजाइन को पहने मॉडल ने रैंप में जलवा बिखेरे। सबसे आकर्षण का केंद्र अपने बच्चों के साथ रैंप वॉक कर रही मां और दिव्यांग बच्चों बने। ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार उपलब्ध कराने, बेचने योग्य सामग्री प्रदान करने या लोगों को आत्मनिर्भर बनाने और एक सुदृढ़ ग्रामीण सामाजिक भावना का निर्णय करने के उद्देश्य से खादी एवं सरस महोत्सव का आयोजन हुआ है। मिसिर बेसरा अनलदा दस्ते के आठ नक्सलियों ने किया सरेंडर। नक्सली संगठन भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी माओवादी की केंद्रीय कमेटी के सदस्यों मिसिर बेसरा उर्फ सागर जी और पतिराम मांझी उर्फ अनल दा के दस्ते के आठ सदस्यों ने बुधवार को राजधानी Ranchi में सरेंडर कर दिया है। बता दें, जिन नक्सलियों ने सरेंडर किया है उसमें नाम जयराम बोदरा उर्फ जुरिया बोदरा, सरिता उर्फ मुंगली सरदार उर्फ सरिता सरदार उर्फ सानिता, सोमवारी कुमारी उर्फ टोनी, मरतम अंगरिया, तुंगिर पूर्ति पातरकोडा, कुसनू सिरका उर्फ कार्तिक सरका, संजू पूर्ति उर्फ रोशनी पूर्ति शामिल हैं।
अमित शाह के आगमन को लेकर बीजेपी नेताओं की तैयारी तेज। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के आगमन को लेकर तैयारी जोरों पर चल रही है। टाटा कॉलेज मैदान में प्रस्तावित कार्यक्रम स्थल पर पंडाल बनाना भी शुरू हो गया है। बुधवार से टाटा कॉलेज मैदान में विशाल एवं भव्य पंडाल निर्माण का कार्य शुरू हुआ है। इसका जायजा लेने के लिए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश समेत सदर अनुमंडल पदाधिकारी सशिंद्र बड़ाइक एवं अन्य पदाधिकारी कार्यक्रम स्थल पहुंचे। उन्होंने पंडाल निर्माण को लेकर कई दिशा निर्देश भी दिए हैं। बता दें, Ranchi से आए पंडाल बनाने वाले कारीगरों ने बताया है कि यह पंडाल विशाल काया होगा। इसकी लंबाई 350 फीट और ऊंचाई 300 फीट होगी। पंडाल निर्माण कार्य में करीब 100 मजदूर लगे हुए हैं। बता दें कि 7 जनवरी 2023 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चाईबासा पहुंच रहे हैं। गोला आईपीएल गोलीकांड के चौथे मामले में ममता देवी को दो साल की सजा। रामगढ़ के गोला गोलीकांड से जुड़े एक अन्य मामले में हजारीबाग की विशेष कोर्ट ने पूर्व विधायक ममता देवी और बीजेपी नेता राजीव जायसवाल को दो साल की सजा सुनाई है। साथ ही पाँच हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। वहीं इस केस से जुड़े अन्य अभियुक्त को बरी कर दिया गया। न्यायाधीश पवन राय की विशेष कोर्ट ने यह सुनवाई हुई है। इससे पूर्व 8 दिसंबर को आंदोलन के नेतृत्वकर्ता राजीव जायसवाल, तत्कालीन रामगढ़ विधायक ममता देवी सहित कुल तेरह आरोपियों को कांड संख्या उनासी बाई सोलह में दोषी ठहराया था, जिसमें तेरह दिसंबर को राजीव जायसवाल, ममता देवी सहित तेरह आरोपियों को पाँच वर्ष की सजा सुनाई थी। पलामू की सड़कों पर उतरे यमराज। पलामू जिला के हरिहरगंज थाना पुलिस की अनोखी अदा से लोग अचंभित हैं। साथ ही उनकी यह अदा सोशल मीडिया में भी जमकर वायरल हो रहा है। बता दें, बिना हेलमेट पहने बाइक चलाने वालों को नसीहत देने के लिए बुधवार को हरिहरगंज थाना के पुलिस जवान यमराज का भेष बनाकर सड़क पर उतर गए। यमराज के साथ यमदूत भी थे। ये बिना हेलमेट पहने बाइक चालकों को रोककर ट्रैफिक नियमों की जानकारी दी। पहले तो लोग कुछ समझ नहीं पा रहे थे कि उनके साथ क्या हुआ, पर जब बात समझ में आई तो लोग शर्मिंदा हुए और आगे से हेलमेट पहनकर बाइक चलाने की शपथ ली। dumka सेंट्रल जेल गेट पर फायरिंग मामले में चार गिरफ्तार। dumka सेंट्रल जेल गेट पर फायरिंग मामले का पुलिस ने खुलासा किया है। पुलिस ने हथियार सहित चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस की पूछताछ में आरोपियों ने सुनियोजित तरीके और माहौल बिगाड़ने के उद्देश्य से घटना को अंजाम दिया था। dumka सेंट्रल जेल के मुख्य गेट पर 2 दिसंबर 2022 को अज्ञात अपराधियों ने फायरिंग किया था। इस घटना के बाद अनुसंधान एवं छापेमारी के लिए एसपी ने एसआईटी का गठन किया था। एसआईटी टीम द्वारा लगातार अनुसंधान एवं छापेमारी करते हुए विभिन्न अपराध कर्मियों से पूछताछ करते हुए धनबाद जिला तथा dumka जिला के अपराध कर्मियों पर लगातार छापेमारी की गई। अनुसंधान एवं छापेमारी के क्रम में 3 जनवरी 2023 को छापेमारी कर dumka में साहेबगंज के गोविंदपुर हाईवे से पूर्व dumka रेलवे स्टेशन के पास कुरवा डंगाल में चार अपराध कर्मियों को पिस्तौल, गोली और बिना नंबर के कार के साथ गिरफ्तार किया है।
बढ़ती ठंड से सर्दी, खांसी और वायरल बुखार से पहुँच रहे अस्पताल। राजधानी में बढ़ती ठंड के बाद सर्दी, खांसी और वायरल बुखार के मरीजों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। निजी अस्पताल से लेकर रिम्स व सदर के ओपीडी में मरीजों की भीड़ देखी जा रही है। बता दें, कोरोना के साये के बीच मरीज हल्की बीमारी पर भी अस्पताल की ओर दौड़ रहे हैं। डॉक्टरों के अनुसार इस मौसम में सावधानी ही सबसे बड़ा हथियार है। बीमारी से बचने के लिए स्वच्छता के साथ साथ कोविड गाइडलाइन का भी पालन करना जरूरी है। सर्दी के मौसम में शीतलहर के चलते सदर अस्पताल में सामान्य दिनों की तुलना में इलाज कराने वाले मरीजों की संख्या में दस फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। जेपीएससी ने जारी किया कट ऑफ मार्क। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने Jharkhand उच्च न्यायालय के आदेश पर सातवीं सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के जारी अंतिम परिणाम के अनुसार सफल और असफल अभ्यर्थियों के रिजल्ट जारी कर दिए हैं। जारी रिजल्ट को कोई भी अभ्यर्थी अपना क्रमांक, जन्मतिथि तथा मोबाइल नंबर डालकर देख सकेगा। रिजल्ट देखने के साथ उसे डाउनलोड भी किया जा सकेगा। बता दें, आयोग ने इसी के साथ मुख्य परीक्षा का कट ऑफ मार्क भी जारी कर दिया है। आयोग के अनुसार ये सभी सूचनाएँ आयोग की वेबसाइट पर 60 दिनों तक उपलब्ध रहेगी। अलग अलग श्रेणी के लिए कट ऑफ मार्क अलग अलग है। सामान्य पिछड़ा, अत्यंत पिछड़ा, डब्ल्यू ई और चारों वर्ग के लिए कट ऑफ 532 अंक, वहीं एससी के लिए 515 और एसटी के लिए चार सौ उनासी कट ऑफ मार्क घोषित किए गए हैं। अपने कुकृत्य छिपाने के लिए जैन समाज को छल रही बीजेपी। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के बाद अब कांग्रेस ने भी जैन समाज के पक्ष में बयान जारी करते हुए भारतीय जनता पार्टी को कटघरे में खड़ा करने का काम किया है। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अल्पसंख्यक विभाग के प्रदेश महासचिव अजय जैन ने कहा है कि भाजपा अपने गैर जिम्मेदाराना कृत्य को छिपाने की नीयत से जैन समाज के साथ छल प्रपंच कर गलत जानकारी परोस रही है। रिम्स के सुरक्षा कर्मियों की हड़ताल। रिम्स के निजी सुरक्षा कर्मियों को हटाकर होमगार्ड के जवानों को तैनात करने की खबर के बाद सभी निजी सुरक्षा कर्मी बुधवार को काम छोड़ हड़ताल पर चले गए। हड़ताल करते सभी सुरक्षा कर्मी अधीक्षक कार्यालय के बाहर सुबह से ही जमा होकर नारेबाजी शुरू कर दी। सुरक्षा कर्मियों का कहना था कि उन्हें अगर नौकरी से हटा दिया जाए तो घर कैसे चलेगा। वहीं दूसरी ओर प्रबंधन का कहना है कि सभी सुरक्षा कर्मी आउटसोर्स किए हुए हैं, उन्हें रखने वाली एजेंसी को हटाया जा रहा है। इसके लिए इनकी नौकरी के लिए एजेंसी ही जिम्मेदार है। सुरक्षा कर्मियों को एजेंसी से वार्ता करनी चाहिए, आगे उनके लिए वे क्या विकल्प रखते हैं। आठ माह बाद जेल से निकली निलंबित IAS Pooja Singhal. Money laundering मामले में आरोपित निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को करीब आठ माह बाद बिरसा मुंडा केंद्रीय कारावास से रिहा कर दिया गया है। उन्हें लेने उनके पति अभिषेक झा पहुँचे थे, जिसके साथ वह कार में बैठकर जेल से बाहर निकल गई। इससे पहले ईडी की अदालत ने पूजा सिंघल को रिहा करने का आदेश जारी किया था।
इस दौरान पूजा सिंघल के अधिवक्ता ने कहा है कि वह सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार Jharkhand छोड़ देगी, लेकिन उन्हें कुछ समय दिया जाए। संभवतः गुरुवार को Ranchi से बाहर जाएंगी। कोर्ट का आदेश जेल पहुंचा और सारी प्रक्रिया पूरी करने के बाद पूजा सिंघल को जेल से रिहा कर दिया गया है। खांसी के साथ आ रहा खून तो टीबी जांच कराए। टीबी मुक्त देश बनाने की दिशा में प्रयास तेज हो गया है। जिला यक्ष्मा विभाग की ओर से अधिक से अधिक लोगों को जागरूक करने के लिए जगह जगह जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। बुधवार को Mahatma Gandhi memorial medical college अस्पताल के चिकित्सकों के बीच एक कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस दौरान चिकित्सकों को टीबी रोग से मुक्त के लिए चलाए जा रहे योजनाओं के बारे में विस्तार से बताया गया। बता दें, जिला यक्ष्मा पदाधिकारी डॉक्टर मृत्युंजय धावड़िया ने बताया है कि वर्ष 2025 तक देश से टीबी को खत्म करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। वन विभाग ने जुटाए 146 परिंदों के संथाली नाम। वन विभाग की टीम चिड़ियों के शिकार को रोकने के लिए एक अनोखा तरीका अपनाया है। टीम ने आदिवासी बुजुर्गों से संपर्क कर क्षेत्र के 146 चिड़ियों का संथाली नामांकन किया है। जैसे हिंदी में बोले जाने वाली जामनी जल मुर्गी को संथाली में सोलेकन दाक सिम, गुच्छेदार बत्तख को दुर्दला गेड़े समेत अन्य नाम शामिल हैं। वन विभाग की ओर से जारी इन संथाली नामों का मकसद इन परिंदों के शिकार पर रोक लगाने का है। वन विभाग के अधिकारियों का कहना है कि चिड़ियों का ज़्यादातर शिकार आदिवासी समाज के लोग अपने विभिन्न पर्व त्यौहार और अपने खान पान के लिए करते हैं। यदि वे लोग इन चिड़ियों के नाम अपनी भाषा में जानेंगे तो इससे अपने आप को और अपनी संस्कृति से जोड़कर इनके शिकार से परहेज करेंगे। Jharkhand में आने वाले पाँच साल में होने वाला है बदलाव, cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बुधवार को पतना के धर्मपुर पहुंचे। धर्मपुर मिशन मैदान में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने भाजपा पर जमकर हमला बोला। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand राज्य खनिज संपदा से भरा पूरा है। जिस राज्य की गिनती देश के अग्रणी राज्य में होनी चाहिए थी, उसकी गिनती पिछड़े राज्य के रूप में होती है। इस राज्य के पिछड़ेपन के लिए भाजपा जिम्मेदार है। विगत 20 वर्षों में इनके द्वारा सोची समझी राजनीति के तहत राज्य को पिछड़ा बनाया गया। भाजपा पर बरसते हुए cm Hemant सोरेन ने कहा है कि आज इनकी चोरी पकड़ी गई है। हमने राज्य को देश के अग्रणी राज्यों की लाइन में खड़ा करने का संकल्प लिया है। हमारी सरकार के तीन साल के कार्यकाल में दो साल तो कोरोना में बीत गया। एक साल में हमने जो काम किया है वह पिछले बीस साल में हुए कामों से कई गुना अधिक है। धनबाद में 18 राज्यों के वैज्ञानिकों का जमावड़ा। धनबाद में देश भर के वैज्ञानिकों का जमावड़ा लगने वाला है। 6 और 7 जनवरी को 18 राज्यों के जाने माने वैज्ञानिक और दूसरी कई बड़ी हस्तियां अखिल भारतीय जन विज्ञान नेटवर्क और भारत ज्ञान विज्ञान समिति के एग्रीकल्चर डेस्क की ओर से आयोजित बैठक में मौजूद रहने वाले हैं। बैठक का आयोजन शहर के हीरापुर दुर्गा मंदिर के पास अग्रसेन भवन में होगा।
दो दिनों की इस बैठक में देश में कृषि संकट, उस संकट से निदान, किसान मशीन और उससे संबंधित विषयों पर चर्चा होगी। वैश्विक चुनौती बने पर्यावरण संकट पर कृषि पर पड़ रहे प्रभाव और उसका निदान भी सुलझाया जाएगा। Jharkhand राज्य आजीविका कैडर संघ का विरोध प्रदर्शन चौबीसवें दिन जारी। अपनी मांगों के समर्थन में Jharkhand राज्य आजीविका कैडर संघ का धरना पिछले 24 दिनों से जारी है। वे राजभवन के समक्ष अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे हुए हैं। धरना के चौबीसवें दिन बुधवार को इन कर्मियों ने सरकार और जेएसएलपीएस के प्रति नाराजगी जताते हुए जमकर नारेबाजी की है। मौके पर आंदोलनकारी सुरेश कुमार सिंह ने कहा है कि आज 24 दिन से राज्य भर के पीआरपी और बीएपी समूह अवकाश पर है। इसके बावजूद सरकार की ओर से कोई सुध नहीं लेने आ रहा। Jharkhand के अधिवक्ता 6 जनवरी से न्यायिक कार्यों से रहेंगे दूर। Jharkhand सरकार पर अधिवक्ताओं के हितों की अनदेखी करने का आरोप लगा है। यह आरोप Jharkhand राज्य बार काउंसिल की ओर से लगाया है। साथ ही यह फैसला लिया गया है कि राज्य भर के अधिवक्ता 6 जनवरी से न्यायिक कार्यों से अलग रहेंगे। Jharkhand राज्य बार काउंसिल ने Jharkhand सरकार पर अधिवक्ताओं के हितों की अनदेखी करने का आरोप लगाते हुए छह जनवरी से न्यायिक कार्यों से अलग रहने का फैसला किया। साथ ही Jharkhand बार काउंसिल की हुई बैठक में इस प्रस्ताव पर निर्णय लेते हुए बार काउंसिल ने सरकार पर Jharkhand में बेतहाशा कोर्ट फी में बढ़ोतरी, राज्य में एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू नहीं करने, बजट में अधिवक्ता कल्याण के लिए निधि आवंटित नहीं करने, लोक अभियोजक एवं अपर लोक अभियोजक राज्य के बार एसोसिएशन से नहीं बनाने के विरोध में यह फैसला किया है। Ranchi में सड़क जाम से जज साहब नाराज। Ranchi में हाई कोर्ट के पास वाली सड़क जाम हो गई, जिससे जज और वकील समय से अदालत नहीं पहुंच पाए। इससे नाराज अदालत ने फौरन ट्रैफिक एसपी को तलब किया है। आनन फानन में अदालत पहुंचे ट्रैफिक एसपी ने अदालत को शीघ्र जाम से निजात दिलाने का आश्वासन दिया। राजधानी Ranchi में हाई कोर्ट के पास वाली सड़क पर वन वे होने के कारण बुधवार सुबह नौ बजे जाम हो गई, जिसके कारण जज और वकील अपने निर्धारित समय से अदालत नहीं पहुंच पाए। अदालत पहुंचने में कठिनाई हुई। अदालत ने मामले को गंभीरता से लेते हुए Ranchi के ट्रैफिक एसपी को तलब किया है। महेंद्र सिंह धोनी गरुड़ किसान ड्रोन को दे रहे बढ़ावा। पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी एग्रीकल्चर के क्षेत्र में भी किस्मत आजमा रहे हैं। Ranchi स्थित अपने फार्म हाउस में वो काफ़ी उन्नत तकनीकी से खेती भी करते हैं। वहीं वो कई कंपनियों के निवेशक और ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। इसमें कुछ कंपनियां हैं जो किसानों के विकास पर काम करते हैं। बता दें, निवेशक और brand ambassador cricketer Mahendra Singh Dhoni और drone as a service player Garud aerospace ने बुधवार को अपनी डिजिटल ब्रांड फिल्म हैशटैग खेतों के कप्तान लॉन्च की है, जिसमें गरुड़ एयरोस्पेस की ब्रांड टीम द्वारा परिकल्पित और धोनी इंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड के साथ संयुक्त रूप से निर्मित फिल्म खेती के कप्तान किसानों के दैनिक जीवन में उनकी आवश्यकता को दर्शाती है।
Jharkhand में आंदोलनकारी का दर्जा पाने की होड़। Jharkhand आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग के पास इसके लिए तकरीबन चौहत्तर हजार आवेदन आए हैं, जिसमें से ज़्यादातर आधारहीन हैं। Jharkhand आंदोलनकारी का दर्जा किसे दिया जाए, इसे लेकर आयोग के पसीने छूट रहे हैं। बता दें, Jharkhand आंदोलनकारी का दर्जा हासिल करने की होड़ मची हुई है। साल 2012 में Jharkhand आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग के गठन के बाद से लेकर अब तक कुल तिहत्तर हज़ार नौ सौ चौहत्तर आवेदन आ चुके हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.